नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तु पस्थित हूं आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महतोपूनुच जानकारियों को ले करके आईए आज हम सभी जानते हैं भटकैया के फायदों के बारे में सबसे पहले तो इसका परिचे जानते हैं भटकैया, कटेया वेगुना भटकेया के नाम से जाना जाता है इसे यह कटेरी चोक का ही एक प्रकार है जमीन से 60 से 90 सेंटीमीटर उंचा होता है इसमें छोटे बैंगन जैसा फल लगता है और बैंगन जैसे ही कटीले पत्ते होते हैं इसमें पीले चित्तीदार फल लगते हैं ये कटेरी के पेंड के समान ही होता है इसके गुनों को जानते हैं भटकया तीखी पाचन शक्ति वर्धक और सूजन नाशक है तथा यह उदर रोगों यानि कि पेट के रोगों को दूर भी कर देता है अब आईये जानते हम इसके प् प्रयोग कैसे कर सकते हैं सबसे पहले पथरी के इलाज में भटकया का प्रयोग भटकया के 14-28 मिलिग्राम पंचांग का रस सुबह शाम शहद के साथ सेवन करने से पथरी और मुत्र क्रिक्षे यानि कि पेशाब में जलन मिट जाता है अगर आप इस ढंग से इस्तिमाल करत सकते हैं तो दूसरी बीमारी बच्चों की अगर खासी है बच्चों को खासी हो गई हो तो भटकया का प्रयोग करके दूर कर सकते हैं भटकया के 20 मिलिग्राम से 50 मिलिग्राम फूल शहद के साथ दिन में दो बार देने से बच्चों की खासी दो दिन में ही ठीक हो जाती है वायू प्रणाली शोत यानि कि ब्रोंकाईटिस भटकया की जड़ कारह 20-40 मिलिलिटर की मात्रा में सुबह शाम रोगी को देने से वायू प्रणाली शोत यानि कि ब्रोंकाईटिस में बहुत लाव मिलता है इसके अलावा फेफ़णों के अगर आपको रोग हैं तो भटकाया का कारहा 20-40 मिली लिटर की मात्रा अथवा इसके पत्तों का रस 3-12 मिली लिटर तक की मात्रा में सुबह शाम सेवन करने से फुपफूस यानि की फेफ़डे संबंधी अनेक रोगों में बहुत ही लाव होता है रोग दूर हो जाता है श्वास या फेद दमा का रोग भटकाया की जड़का कारहा 20-40 मिली लिटर तक की मात्रा में या इसके पत्तों का रस 2-5 मिली लिटर की मात्रा में सुबह शाम स्वास के रोगी को देने से श्वास रोग ठीक हो जाता है भटकाया के पंचांग को छाया में सुखा कर पीश कर छान लेते हैं इस चून को 4-6 ग्राम के मात्रा में लेकर इसमें 120 ग्राम रस सिंदूर मिलाएं तथा 6 ग्राम शहद में मिलाकर चाटें इस प्रकार दोनों समय सेवन करते रहने से दमा और दमे की खांसी में बहुत ही लाब होता है काली खांसी अगर आपको है भटकाया के रेशों को छाया में सुखा कर इसमें 18-24 मिली ग्राम के मात्रा में शहद मिलाकर दिन में 5-7 बार चाटने से काली खांसी ठीक हो जाती है नॉर्मल खांसी है अगर तो भटकाया यानि के रेंगनी काट की जड़ के साथ गुडुचू का काढ़ा खांसी में लाफकारी सिद्ध होता है इसकी दो मात्राएं रोज रोगी को देने से कफ धिला होकर निकलने लगता है यदि काढ़े में काला नमक और शहद का योग दे दिया जाए तो कारे शमता और अधिक बढ़ जाती है भटकाया के 14-28 मिलिलिटर कारे को तीन बार काली मिर्च के चून के साथ सेवन करने से खांसी में लाफ मिलता है लगभग 10 ग्राम कटेली के जीरा को पीश कर 60 मिलिग्राम शहद में मिला कर चाटने से खांसी में लाफ मिलता है यदि बलगम कुछ पुराना पड़ गया हो तो 2-5 मिलिलिटर भटकाया यानि के रेगनी काट के पत्तों के कारे में छोटी पीपल और शहद मिला कर सुबह शाम रोगी को पिलाने से खांसी में अराम आता है यदि रोगी को खांस्ते खांस्ते उल्टी हो जाए या दमा की खांसी हो जाए तो भटकाया यानि के हम आपको बार बार बता रहे हैं जिसे रेगनी काट भी बोलते हैं मूल जड के कारे में सेंधा नमक और हिंग मिला कर सुबह शाम दोनों समय 20-40 मिली लिटर के मात्रा में सेवन करने से लाब होता है जीव की जलन और सूजन में यह राम बानी लाज है जीव की सूजन एवं जलन में भटकया की जड़ का काढ़ा 20-40 मिलिलिटर बना कर रोजाना सुबह शाम पीजिये आपको अवश्य लाव होगा अगर आपके मुँँ में छाले हो गए हैं तो पीडा होने पर कंटकारी यानि के भटकया जिसे हम रेंगनी का काढ़ा भी बोलते हैं इसके पांचांग का काढ़ा बना कर कुल्ला करने से मुँँ के सभी रोग ठीक हो जाते हैं दर्द एवं सूजन होने पर 20-40 मिली लिटर भटकया की जड़ का काढ़ा या पत्ते का रस 24-5 मिली लिटर सुबह शाम सेवन करने से शरीर का दर्द कम होता है भटकया दर्द नाशक गुण से युक्त और शद है पेट में पानी का भर जाना यानि की जलोदर हो जाना भटकया की मूल जड़ को बारीक पीस कर कालहा बना कर शहद में मिला कर 20-40 मिली लिटर के मात्रा में सुबह और शाम सेवन करने से जलोदर यानि की पेट में पानी का भरना खत्म हो जाता है काम ठीक हो जाता है आपका पीत की पथरी भटकया की जड़ का चोन बना कर दो गराम सुबह शाम मीठे दही के साथ सिर्फ साथ दिन तक पीने से लाब होता है तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि हम आप सभी के लिए अलग-अलग वह शद्याँ लेकर के आते रहते हैं जिनके प्रयोग से आप अपने रोगों को दूर कर सकते हैं अपने जीवन को सवस्थ और निरोगी बना सकते हैं और आप सभी जानते हैं कि हमारे पास पहला जो धन होता है वो स्वास्थ ही है हमारे पास कितनी भी धन समपती मूल रूप से पैसा हो लेकिन हमारा स्वास्थे सही नहीं है तो हम किसी भी चीज का प्रयोग धंग से नहीं कर पाएंगे इसलिए सबसे जरूरी है पहले स्वस्त रहना अच्छा खान पान रखना तो ये थी आज की हमारी जानकारे आप सभी के लिए अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और नई और शद ही ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों